हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, यह हमारा 10th Discovery का 2nd part है 2nd part में मैं आपको बताऊंगा, 1st part में जितना बताया था, उसके just next आपको क्या करना है, उसके आँगे आपको क्या करना है, वो मैं बताऊंगा तो 10th Discovery हमारा open है, यह 10th Discovery, आपको पिछले वीडियो में मैं बताया था, लॉक फाइल इंपोर्ट कैसे करना है, एक बार और बता दू, फाइल में जाके इंपोर्ट डेटा और इंपोर्ट डेटा करके सारा आपने लॉक फाइल इंपोर्ट कर दिया, मैंने आपको पिछले वी है, आपका डेटा इंपोर्ट हो चुका है, इंपोर्ट होने के बाद काम क्या रह जाता है आपका, उसको एक्सपोर्ट करना, अब एक्सपोर्ट करना, उसका प्रजेक्ट बनाना, वो कैसे करते हैं, नेक्स्ट मैं बता रहा हूँ आपको, तो आप जाओ, आपने क्या नाम आप ओपन होके आता है यह आ गया कंपोजीट कंपोजीट मेंबर लोग लिस्टनिंग डेटा सेट्स तो आपको यह कंपोजीट पर राइट प्लिक करना है यह आपने राइट प्लिक किया दोस्तों मैं आपको दिस्कावरी का यूज बता रहा हूं इसके बाद यहां पर आप देखो सबसे पहले क्या करना है आपको यहां पर आपने MS1, MS2, MS3 तीनों की किट लगा रखी है MS1 में 2G, MS2 में 3G सब्वोज ऐसे ही आपने 2-3 equipment लगा रखी है तो मैं सबसे पहले MS1 में 4G लगा रखा तो उसके लिए बना रहा हूं तो सबसे पहले आप new पर जाओ, new में यहां पर डालो आप अपने याद के लिए आप डाल दो MS1 4G ideal डाल दिया हमने EC2 OK कर दो. क्याक आप यहां पुड़ा blank हो गया, अब दियाँस से देखना आप यहां पर है By drag drop and By Spread Seat Filtring by spread filtering में तिक करो हमने यह하는 क्लिक करने के बाद यह Windows अधल लगा traffic में नहींक दिखा रही है लेकिन जैसे या फोर जी ड्राइब मैयर प्लांट में प्लिक किया आपने फिर भी यहाँ पे नहीं दिखा रही है अब इस चीज़ को आप जरूर ध्यान रखना कई बार आप सोचने रखते हो यहाँ पे लॉक फाइल दिखा के नहीं रही गई तो गई कहाँ आप रिफ्रेश इस्प्रेट सीट रिफ्रेश करो आप इसको यह टिक किया मैंने यह इतनी लॉक फाइल अपनी थी यह सारी लॉक फाइल आ गई अभी आपको सोचो एक तो तीन चार इनको एक एक करके सेलेक्ट करो बहुत टाइम लगेगा आप राइट करसल पे जाओ राइट पे जाके आपको यह क्या है फाइल डिवाइस डेट टाइम यह सवा रहा है आपका आप जाओ डिवाइस यह लेबल आ गया इसके पहले डिवाइस डिवाइस में जाओ आप यह फिल्टर लगा हुआ इस पर टिक करो आप इस पर टिक किया तो क्या है MS1, अब यह MS2 भी ड्राइब करते तो MS2 भी आ जाता, MS3 भी आ जाता, लेकिन MS1 से मैंने ड्राइब किया, MS1 आ गया, सबको अंचेक कर दो, MS1 को चेक-इन कर लो, कर दिया हमने, यह अपनी लॉक फाइल बसा गई, अगेन आप लेफ्ट वाला करसल में जाओ और टिक करो, अप पहले वाले पॉइंट प्या गए, अब आपको एक एक करके ऐसे सलेट नहीं करना है, कि ऐसे आप सलेट करतो बैठो नहीं, आपको प्रोफेस्नली काम करना है, आ आप चेक आल करो, यह आपने चेक आल कर दिया, सारे चेक इन हो गए, अभी आपको कुछ नहीं करना है, आपने नाम तो दे ही रखा था, नाम नहीं दिया होता, तो आपको सेव आज करना पड़ता, बट नाम दे रखा आपने सेव कर दो, आप बस सेव हो गया, यह आपका स अब आपको सपोज हमने इसी पे MS2 भी लगा रखा था इसी लॉक फाइल में MS2 की भी ड्राइब की थी MS3 की भी की थी तो अपन अभी क्या करेंगे मैंने बैक कर दिया जैसे कि यह आपना वापस आ गया अभी आप अगे निव पर जाओ निव में जाने के बाद आप MS2 लिख लो MS2 लिखने के बाद आप जैसे 2G की ड्राइब किया था MS2 में 2G ideal या dedicated ओके कर लो कर लिया सेम प्रोसेस क्या वाइ फिल्ट्रिंग 4G data select कर लिया और क्या रिफ्रेश सीट यह सारी लोग आ गई अब आप राइट पर जब जाओगे तो यह जो डिवाइस में अपना MS1 आ रहा है तो वहां पर MS2 भी आता और MS2 आता तो आप MS2 select कर लेते बाकी uncheck कर लेते और ok कर देते यहां से आप तो इस तरह और ok करने के बाद आप सेप कर देते इस तरह आपका MS2 कभी बन जाता अब सपोज आपने MS3 भी लगा रखा है तो राइट क्लिक करके create करो आप और अगिन वही spread में जाओ यह जाओ और इस पर अपना refresh कर दो राइट पर राइट पर जाओ आप और यह device से अपना MS1 MS2 MS3 की यह था MS3 select कर लो आप अभी MS1 बस दिखाएगा वो तो आपको पता ही है और okay कर दो आप और save कर दो इस तरह से यह आप कट कर दो उसके बाद इस तरह से आपको यहाँ पर यह composite में अब आप plus में check-in click कर दिया हमें अब आप यदि MS2 की भी किये होते और MS2 की जैसे हमने आपको बचाया आप वह ऐसा किये होते तो नीचे यह plus के नीचे एक और प्लस आता और लिखा रहता MS2 2GI dedicated MS3 भी किया होता तो MS3 में सपोज आप data drive तो data drive 3G वो आ जाता लिखा हुआ अभी हमने MS1 वस कर रखा था MS1 वस आया अभी अब आपके मन में सवाल उठता होगा इतना तो कर लिया इसके आगे क्या करना है अभी तो हमारा export हुआ नहीं हाँ एक्सपोर्ट नहीं हुआ है आपका बट आपका import हो गया है सारा locks और एक बार import होने के बाद बहुत ही जल्दी होता है discovery में अब MS1 में यह प्लस में आप click करो हमने click किया अब दोस्तों main कहानी यहां से start होती है यह तो अपने हमने बता दिया import करना lock file बहुत सरल था अब main कहानी start होती है यहां से हम इतने parameter से parameter select कैसे करें अना यह धीरे धीरे आप search करते कर लोगे बट आपको बहुत time लएगा अभी फिलहाल मैं आपका 4G की log import कर रखा हूं 4G की drive कर रखा हूं तो मैं 4G का आपको बता देता हूं LTE यह वाला LTE आ गया अप LTE में नीचे आप search करते जाओ यह LTE LTE surveying cell signal quality इसके plus में आप check click कर दो plus में click किया हमने surveying cell RSRP इस पे view कर दिया देखना आप यहां आपको कोई confusion हो आप comment वाक्सम करिए कोई भी दिक्कत आती है आपको आप मेरे से direct contact करिए कि मैं आपको बताऊंगा हलाकि आप कोई दिक्कत नहीं आएगी मैं इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा हो जा जा रहा है बट आपको step by step बता रहा हूं यह आपको RSRP का जहां जहां आपने drive किया है उसका view आ गया यह आपका export हुआ दोस्तों यह आपका export open हुआ है अभी आपको report नहीं बनी है मतलब आप अभी map info में report नहीं बना पाओगे उसके लिए अब आपको तो view करके यहां देख लिए आपने map view करके बट आपको report बनाना है तो report बनाने के लिए आपको वह आला export कहां से आपको लाना है वह मैं आपको बता रहा हूं अगेन आप जाओ surveying cell RSRP में right click करो export to map info export to map info हमने किया अब हमसे यह location पूछ रहा भाई खहां सेप करना चाहरे हो मैं इसको बोल रहा हूं मैं इहर इन्हीं आप बैक करके आप एक तारिक में जाओ और यहां पर मैं जैसे यह discovery का folder अगेन एक folder बना देता हूं discovery tab अपने याद के लिए मैं बना रहा हूं कि मेरी जो export बनाया हूं वह यहां पर सारी save हो रही है यह हमने कर दिया यह save हो गया आपका यह हो गया अभी आप इसको cut कर दो यह वाला दोके से आप यह उपर वाला मत cut करना यह नीचे वाला cut करो यह window आपने close कर दिया अब आप RSRQ का right click करो export to map info यह हम direct export to map info कर दिये यह कितना जल्दी export हो रहा है बहुत जल्दी export होता अब आपको suppose sign R का चाहिए right click करो आप export to map info यह भी export हो जाएगा और सभी को आप view करके भी देख सकते हो send to map view map info में आप कितना सारा plot करते हो तब जाके आपको दिखाता कि हां यार हमारी drive यहां पे छूट गई है कितना time लेता है इसमें कितना easily हो जाता है यह view हो गया आपका यह हमने आपको इतना बता दिया इसके बाद next अपन चलते हैं यह हमारा complete नहीं हुआ भी आपकी यह export तो बन गए अब इसको हम कैसे map info में plot करें इसके लिए आप यह minimize करो और map info open करो आप सबसे पहले map info map info open किया दोस्तों यह video आपको लंबा जडूर हो रहा है मैं खुद पसित कर रहा हूं कि छोटा हो बट जल्दी जल्दी बताऊंगा तो उससे होगा क्या आपको समझ नहीं आएगा एक बार लंबा हो रहा वीडियो आप लाश्ट तक देखेंगे आपको सब समझ में आ जाएगा आपको एक बार में फुल टाइम नहीं है आपके पास तो आधा देख लो आपकी आधा बाद में देख लो यह हमारा इसमें सबसे पहले आप टेबल में जाओ टेबल से इंपोर्ट में जाओ इंपोर्ट में जो एक्सपोर्ट आपने निकला है वह कहां पे हैं वह हमारे डीफोल्डर में जून में एक जून में ृटिस्कावरी टेब के नाम से आपने शेप किया था आप रस आपी के लेना पहले रस आपी का इंपोर्ट कर लो एक बार एक यह बार सभी के सब्सक्र करना कहां से open करो गया आप open पर जाओ और कहां पर अपने यह किया है डी फोल्डर में जून में एक जून में discovery टैब में surveying सेर्वेंग से RSRP पर टिक कर दी हमने यह आपका export open हो गया दोस्तों अब इसके बाद तो आपको report बनाना खुदी पता है मेरे video डाल रखा है कैसे map info में report बनाना है 4G की 2G की 3G की सब की फिर भी एक start में आपको बता देता हूं map में जाओ आप create thematic map मतलब आपको इसमें thematic कैसे लगाना अब RSRP मैंने save कर रखा है यह सारी चीजें आपको बताया भी हूं कि कैसे यह save करना है RSCP RSRP का कि आपको बार-बार value न देना पड़े range न डिफाइन करना पड़े तो यह हमने next कर दिया और यह हमारा next किया और यह legend ready हो गया यह हमने ok कर दिया यह अपना final क्या बन गया अपनी यह thematic लग गई यह अपनी report बन गई इस पे आपको MIPT कैसे डालना है इसको cut कैसे करना है snooping tool से यह सारी चीजे मैंने आपको पहले भी वीडियो में बता रखी है अब आप का asa save हो गया same आप दूसरे parameter भी आप ले पाओगी दोस्तों यह second part हो गया आपको third part में मैं बताऊंगा 2G में कहां से parameter लेना है 3G में कहां से parameter लेना है 4G के download upload का parameter कहां लेना है CQI कहां से लेना है सारी चीजें आपको मैं सब बताऊंगा आपको ताकि कोई भी परेसानी नहों थैंक्यू दोस्तों आपको यदि मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो आपने दोस्तों के साथ सेयर करिए जिससे उनके भी थोड़ी मदात हो सके और जो भी चीजें बताने में मैं कमी कर रहा हूं आप कमेंट बाक्स में कमेंट करिए मैं पूरी को असिस करूँगा आपको वह भी बताऊंगा ओके थैंक्यू दोस्तों